आप जानते हैं, शंखनाद कुछ विशेष इंफॉर्मेशन कम्युनिकेट करने के लिए काम आता रहा है, मतलब उसका उपयोग किया जाता रहा है। इसके यानी शंखनाद के कुछ मनोवैज्ञानिक इम्पैक्ट्स भी होते हैं। आपको बता दूं? चलिए बता देता हूं। नमस्ते, Tattva Sattva Etc में आपके साथ मैं बातें करता हूं। मेरा नाम सौरभ शुक्ल है। सामान्यतः शंखनाद रौद्र भाव को उत्पन्न करने वाला माना जाता रहा है। प्राचीन काल में युद्ध के लिए ललकारने या युद्ध के लिए तैयार होने की सूचना को प्रेषित यानी कम्युनिकेट करने के लिए शंखनाद किया जाता था। सूर्यास्त हो जाने के बाद युद्ध नहीं किया जाता था, इसलिए सूर्यास्त और युद्ध को रोकने की सूचना को प्रेषित करने के लिए भी शंखनाद किया जाता था। मतलब शंख युद्ध को रोकने या युद्ध को प्रारंभ करने, इस प्रकार की इंफॉर्मेशंस को दूसरे को कम्युनिकेट करने के लिए उपयोग किया जाने वाला यंत्र तो निश्चित रूप से है। भगवान श्री राम की वानर सेना ने जब लंका को चारों ओर से घेर लिया तो राक्षसों ने ढोल नगाड़ों के साथ शंखनाद भी किया। उसी प्रकार वानर सेना ने भी सिंह गर्जना के साथ तीव्र गति से शंखनाद किया और युद्ध के लिए राक्षसों को ललकारा। युद्ध में शंख की बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका होती थी। Mahabharat के युद्ध में भी शंख का प्रयोग इसी उद्देश्य से किया जाता था। श्रीमद् भगवद गीता के प्रथम अध्याय के बारहवें श्लोक में संजय धृतराष्ट्र से कहते हैं कि किस प्रकार भीष्म पितामह ने शंखनाद करके युद्ध की घोषणा की। इस श्लोक में कहा गया कि भीष्म पितामह ने दुर्योधन के मन में हर्ष उत्पन्न करते हुए शंखनाद किया। मतलब शंख मन में हर्ष उत्पन्न करने के लिए उपयोग किया जाता था या हर्ष उत्पन्न करने की शंख क्षमता रखता है। इसी प्रकार शंखनाद मन में हर्ष तो उत्पन्न करता ही है, साथ ही साथ आत्मविश्वास में भी वृद्धि करता है। इसको एकदम सरलता से समझा जा सकता है। इसके पीछे एक प्रकार का मनोविज्ञान है। शंख की ध्वनि से मन मस्तिष्क में उत्साह का संचार होता है, जिसके परिणाम स्वरूप आत्मविश्वास में वृद्धि होती है। यही कारण है कि प्राचीन काल में युद्ध प्रारंभ होने से पूर्व ढोल नगाड़ों के साथ तीव्रता से शंखनाद भी किया जाता था। श्रीमद् भगवद गीता के प्रथम अध्याय के चौदहवें श्लोक में कहा गया है कि भीष्म पितामह के शंख बजाकर युद्ध की घोषणा करने के पश्चात भगवान श्री कृष्ण और arjun ने भी अपने अपने शंख का नाद किया। उनके शंख अत्यंत ही विलक्षण, तेजोमय और अलौकिक थे।
अच्छा, आपको पता ही होगा कि भगवान श्री कृष्ण के शंख का नाम पांचजन्य था, पर क्या आपको ये पता है कि अर्जुन के शंख का नाम क्या था? बतलाता हूँ। अर्जुन के शंख का नाम था देवदत्त। आ, ये, ये शंख उन्हें यानी अर्जुन को दैत्यों के साथ एक युद्ध के समय देवराज इंद्र ने दिया था। इस शंख की ध्वनि इतनी भयानक थी कि शत्रु सेना भयाक्रांत हो जाती थी। इसका उल्लेख Mahabharat में मिलता है। ऐसा क्यों? इसलिए कि शत्रु सेना पर एक मनोवैज्ञानिक दबाव बनाया जा सके। इसी प्रकार युधिष्ठिर, भीम, नकुल और सहदेव ने भी अपने अपने शंख का नाद किया, जिससे शत्रु सेना पांडवों की एकता, वीरता और शौर्य का ध्यान करके उनकी शक्ति का स्मरण करे। सीधी बात, मनोवैज्ञानिक दबाव। चलिए आपको इन सभी के शंखों का नाम भी बतला देता हूं। युधिष्ठिर के शंख का नाम अनंत विजय था। भीम का शंख बहुत बड़े आकार का था और बहुत भयानक ध्वनि करता था, इसलिए उसका नाम महाशंख था। नकुल के शंख का नाम सुघोष और सहदेव के शंख का नाम मणिपुष्पक था। लगभग सभी हिंदू परिवारों में शंख पूजा के स्थान पर रखा जाता है। हम इसका पूजन भी करते हैं और शंखनाद भी करते हैं। तो क्या हम किसी को युद्ध के लिए ललकारते हैं? <laughs> अरे नहीं भाई, बतलाया तो शंखनाद उत्साह में वृद्धि करता है। शंखनाद करके देख लीजिए। शंख के अनेक वैज्ञानिक पहलू हैं, आपको बतलाता रहूंगा। हिंदू धर्म में बतलाई गई बातों को विज्ञान की कसौटी पर रखिए, सीधे, निसंकोच, अंधविश्वास की कसौटी पर नहीं, लाभ होगा। सौरभ का नमस्कार।